वेलकम इन आराजय क्लासिस तुड़े वी लर्न स्टंडर्ड नाइन साइंस चेप्टर नंबर एट नेम इस मोशन आएम आका शुतरिया लेट स्टार्ट आज के लेक्चर में हम जो पढ़ने वाला है वो यूनिफर्म मोशन नन यूनिफर्म मोशन और दूसरा हमारा टोपिक रहेगा मेजरिंग दर रेट ओफ मोशन तो फर्स लेक्चर में क्या देखा था हमने तो फर्स लेक्चर में सबसे पहले देखा था कि वोट इस मोशन आदमे बात करिती straight-line motion की motion भी कई tax के होते हैं दोस्तो straight-line motion होते है फोई circular path motion होते है मतलब के circle पर गुम्हते है कोई view object होता है वो circular होते है कोई straight-line होते है मतलब के सीध है रास्ते पर motion करते है और सीध है vibrating motion वह continuous की अपनी position पे है continue क्या करते है vibrate करते है सब भी मोशन के different different तायप है लेकिन ये chapter में हमें जो पढ़ना है वह सीथ straight line मोशन ही पढ़ना है तो दोस्तों आप चलो आज बात करते हूं uniform motion और non uniform motion सबसे बेरे देखते हैं कि What is uniform motion? Uniform motion. Uniform motion वो होती है. Equal distance traveled within equal time interval. Time के interval के बीच जो भी हमारी motion होती है, वो equally होती है. जो travel distance होता है, वो equally होता है. दो मिनिट आप रुको, आप एक्जाम्पल से इसली ये बात क्लियर कर सुखेगे. और non-uniform motion क्या है? What is non-uniform motion? तो आप बोल सकते हैं, on equal distance. Travelled during equal time interval. जो time के interval होता है, वो सेम रहते हैं. लेकिन वो interval में, सबसे पहला पहला interval होता है, तो उसमें कोई object है, वो 10 km रन करता है. और दूसरे timing interval में, वो 5 km ही रन कर सकता है. और आगे तीसरे interval की हम बात करें, तो 10 km रन करता है. मतलब के पहले interval में 10 km की motion की, बाद में 5 km की, बाद फिर से 10 km में, और एक interval में 3 km वो travel कर पाया है. तो ये motion को क्या करते है, non uniform motion करते है, और uniform motion की बात करें तो, कि timing interval सेम है, 15 पंदर का minute हम time interval ले ले लेते हैं, तो first 15 minute में 10 km travel किया, second 15 minute में, second 10 km travel किया, third 15 minute में, वापिस 10 km travel किया, मतलब के timing interval सेम है, तो उसके सामने जो travel distance है, वो भी सेम है, तो वो motion को हम बोलते है, uniform motion, activity 8.5 दी गई है, आप समझो, आपको क्या दिया है, एक object A दिया है, और B दिया है, और timing दिया है, तो distance traveled भाई है, A और 2, ये दो object है, और वो equal time interval में, कितना distance travel करते हैं, उनका एक data chart दिया हुआ है, activity number 8.5 आप बुक में देख सकते हो, timing interval की बात करें हम, तो सबसे पहले, 9.30 position पे, हमारा A object 10 meter travel किया है, हमारा B object ने 12 meter travel किया है, 9.30 से आप 9.45 पे आओ, मतलब, interval कितने का हुआ, 15 minute का, 9.40 से आप 10 पे आओ, interval कितना हुआ, 15 minute का, 10 से आप 10, 15 पे आओ, timing interval कितना हुआ, 15 minute, हाँ, हमारा जो timing interval है, वो same है, equal time interval, equal time interval, uniform motion हो या non uniform motion है, दोनों motion में हमारा जो time interval है, वो same है, तो चलो, आप ये A object की motion की बात करें, तो A object, 9.30 पे 10 meter travel किया था, और 9.45 से 20 meter travel करता है, मतलब, वो कितना travel करता है, 10 meter, और 15 minute का interval का, बात करता है, 9.40 से 10 तक, तो फिर 20 meter से कहा आता है, 30 पे, तो वापीस वो 10 meter travel करता है, आप 30 से 40, मतलब, 10 से 10, 15 में, तो पंदरा मिनिट में और कितना travel करता है, 10 meter, तो अब हमारे time interval से हमें, travel distance से हमें, दोनों equal है, तो ये object A की जो motion है, वो motion को हम बोलते हैं, uniform motion, लेकिन uniform motion हमारे आसपस बहुत कम देखनी होती है, बहुत कम देखनी हो जाती है, चलो, अब B की बात करें, तो हमारा B object, 8.9.30 है, 12 meter पे था, 8.9.45, 19 meter पे है, तो कितना travel किया है, 7 meter, बाद 9.40 से 10 है, मतलब कि interval से में, बाकी next, जो 15 minute है, तो उसमें कितना travel किया, 19 meter से 23 meter, मतलब 4 meter travel किया, चलो, next interval में देखते हैं, तो next interval आता है, 10 से 10.15, तो 10 पे वो था 23 meter पे, और 10.15 पे वो आता है, 35 meter पे, तब वो कितना travel करता है, 12 meter, तो आप देख सकते हो, कि हमारा timing interval 15-15 minute का है, तो first 15 minute में वो 7 meter travel करता है, next 15 minute में वो 4 meter travel करता है, next 15 minute में वो 12 meter travel करता है, मतलब कि जो अपना distance travel करता है, वो same नहीं है, वो equal नहीं है, 7, 4, 12, मतलब कि on equal distance travel during, equal time interval, तो इसका example देख सकते हैं, कि non-uniform motion कहां दीखी जाती है, तो as for example की बात करें हम, car passing through crowd, कोई बड़ा सा crowd है, और crowd में से car को क्या करना है, पास करना है, तो जब car crowd में motion करेगी, तब क्या करेगी, धीरे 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 कहीं कब बड़ा, तो stop भी करना पड़ेगा, धीरे धीरे आगे बड़ेगी, कहीं बार stop भी करना पड़ेगा, motion zero हो जाएगी, stationary में आए जाएगी, और जैसे जैसे जगह मिलती है, वैसे car क्या करती है, travel करती है, और जैसे crowd across कर जाती है, तब car की speed क्या हो जाती है, increase हो जाती है, मतलब car passing through a crowd, which is example of non-uniform motion, next बात करते है, measuring the rate of motion, आप cricket match देखते होगे, तो cricket match में जब कोई भी baller ball को throw करता है, तब आपने TV पे देखा होगा, नीचे जो पटी आती है ना, तो पटी में ball की speed देखी जाती है, जैसे 120 km per hour, 140 km per hour, उस तरह, आप कोई road पे जाते हो, और road पे एक limit हो दिये, कि आपको ये road पे fix, इतनी speed पे car चलानी है, तो वहाँ board पे लिखा होगा है, 40 km per hour, 50 km per hour, तो वो क्या माप है, तो वो ये माप के, तो आपको 40 km per hour से इंगाड़ी चलानी है, 50 km per hour की speed से इंगाड़ी अपनी चलानी है, मतलब, same distance को travel करने के लिए, object चेंज होगे, तो उनकी speed भी चेंज होगी, उनकी motion की जो direction है वो भी चेंज होगी, अगर आपको मैं बात करूँ, कि ये कोई 500 m का road है, और आपके पास एक ball है, और एक car है, तो आप सोचो, कि ये road को pass करने के लिए, कौन सबसे ज़्यादा speed पर जा सकता है, तो simply जवाब है ball, ball को आप जितने जोर से throw करोगे, तो ball की speed, initially, इतनी fast होगी, तो वो easily 500 m का road का, वो cross कर देगा, लेकिन car की बात कर रहे तो, तो car क्रोस तो कर सकती है, वो cross तो कर सकती है, लेकिन ball जैसी speed पर नहीं, मतलब कि object change होगा, तो उनकी speed क्या होगी, जब cricator अपने हाथ से ball को छोड़ता है, तब उनकी speed होती है, 120 km per hour, 140 km per hour, ball की speed, और आप कोई highway पर जाते हो, तब आपके car की speed होती है, 40 km per hour, 50 km per hour, तो आप समझ सकते हो, कि हमारे आसपास जो भी object है, तो वो सभी object की speed अलग-अलग होगी, तो मैं speed, speed बोलता हूँ, लेकिन what is speed, तो चलो देखते हैं, what is speed, speed क्या है, एक बात अच्छी तरह से समझो दोस्तो, same distance travel करने के लिए, different object को, different motion रहती है, चलो, आज अब दो बात करने वाला है, एक है speed और एक है velocity, concept difference नहीं है, थोड़ा बहुत, चलो, हम definition की बात करेंगे, what is speed, the distance, traveled, by object per unit time, मतलब, speed is equal to, distance travel, and, ये distance को travel करने में, चो टाइम लगता है वो, मतलब, take on time, और वेलोसिटी की बात करें तो, definition, displacement, पर, unit, time, तो उनका जो equation क्या होगा, तो उनका equation ये होगा, वेलोसिटी इस इक्वल टू, displacement, डिवाइड़ बाई, ये displacement करने में कितना टाइम लगता है, तो take on time, दोस्तों आप फर्क समझो, speed में क्या था, travel distance था, velocity में क्या आया, displacement आया, displacement और travel distance क्या है, तो first lecture में बात की, next देखते हैं, ये speed है न, वो scalar quantity है, और ये velocity है न, velocity is, vector quantity, मतलब, speed को describe करने के लिए, सिर्फ value ही चाहिए, लेकिन, velocity को describe करने के लिए, value तो चाहिए दोस्तों, लेकिन आपको क्या चाहिए, direction भी चाहिए, आप जितना भी distance ट्रावेल करते हो, तो एक value होती है, particular value होती है, कि 100 km, 800 km, 200 km, वो आपका total travel distance, मतलब, value की जरूरत होती है, travel distance को measure करने के लिए, लेकिन, displacement को measure करने के लिए, आपको particular क्या चाहिए, direction चाहिए, साथ में value पी चाहिए, तो जो quantity के पास value और direction होती है, इसे बोलते है vector quantity, और जो quantity के पास simple value ही होती है, तो इसे हम बोलते है scalar quantity, next बात करें unit की, unit दोनों का से हम है, वो easily याद रहे जाएगा, तो सबसे पहला SI unit, meter per 30 second, velocity की बात करें, तो unit का से हम है, SI, meter per 30 second, और भी एक हम है दोस्तो, unit, जिसे बोलते हैं, kilometer per hour, next है meter per 30 second, meter per second, तो उसका भी से हम है, velocity का भी है, kilometer per hour, meter per second, average speed की बात करें, average speed, क्यों average speed, हमें find out करनी पड़ती है, आप समझो दोस्तों, कि हमारे जो आसपा, surrounding में, चुबी motion देखी जाती है, वो सभी motion, mostly क्या होती है, non uniform होती है, तो non uniform motion, मतलब, कि equal interval में, जो distance travel होता है, वो unequal होता है, तो ये motion को, describe करने के लिए, average speed है, तो average speed, simple ये से ढूड़ी जाती है, find out कर जाती है, कि आपको सबसे बेले, क्या लेना पड़ेगा, total आपने कितना distance travel किया है, total distance, traveled, और ये distance को आपने, कितने time में finish किया, तो लिख दो, take on time, चलो, आप एहमदाबाद में हो, अच्छी तरह से average speed को समझना है, तो एहमदाबाद आपका starting point होगा, और आप जाते हो, और वड़ोदरा, बरोडा, तो एहमदाबाद से आपकी journey start होती है, आप वड़ोदरा पहुंचते हो, आपने कितना distance travel किया, 100 km, total 100 km travel किया, लेकिन ये 100 km travel करने में आपने 2 इंटोड लगा है, चलो, ये बात को ऐसे समझ सकते हैं, कि आपने पहले एक घंटे में, first hour में, आपने 80 km travel किया, next, one hour में, आपने 20 km travel किया, total कितना travel किया, 100 km, कितने घंटे लगाए, 2 घंटे, मतलब, average speed आपकी कितनी हुई, total travel distance, 100 km, और 100 km distance travel करने के लिए, time लगा, 2 km, 100 divided by 2, answer आएगा, 25 km per hour, sorry, 50 km, my mistake, year 50 km, तो आपकी average speed क्या होगी, 50 km, समझ सकते हो, आप हमदाबाद पे हो, बड़ो दरा जाते हो, first one hour में, आप AC 80 km cover करते हो, next worst hour में, आप 20 km cover करते हो, तो आपने distance कितना travel किया, 100 km, तो 100 km travel करने में, आपने कितने time लगा है, तो 2 hour, तो यहाँ पे hover हो रहेगा, simple, तो 100 divided by 2, तो आपका answer कितना में लेगा, 50, तो आपकी average speed होई, 50 km per hour, चलो, average velocity की बात करते हैं, what is average velocity, तो average velocity क्यों निकालने पड़ी, क्योंकि, कुछ motion ऐसे होते है, कि उनकी velocity continuously क्या करते है, move करते है, vary होती है, मतलब, कि constant नहीं रहती, उनका जो value होती है, वो continuously क्या होता है, change होता है, तो वो change होता है, इसलिए हम map लेते है, average velocity का, जिसे हम denote करते है, V average, तो जब average velocity की बात करें, तो सबसे पहले, आपके पास क्या होना चाहिए, starting velocity होनी चाहिए, मतलब, initial velocity, plus, आपके पास final velocity होनी चाहिए, और इसका आपको क्या निकलना है, mean निकलना है, समझो दोस्तो, हमारे surrounding में, कही motion, कही object के motion, ऐसे भी होते है, कि जिसकी velocity, continuously increase होती है, या continuously decrease होती है, तो वो object का, velocity निकालने के लिए, हम average velocity, describe करते हैं, तो what is average velocity, तो सबसे पहले आपको किसी भी object की initial velocity चाहिए, वही object की final velocity चाहिए, ये दोनों का आप क्या करोगे, summation करोगे, और mean निकाल लोगे, तो ये mean आपको क्या देगा, average velocity का दे, तो दोस्तों देखो, average speed का formula क्या है, total distance travel for taken time, average velocity क्या है, initial velocity प्लस final velocity, divided by 2, बतलब कि average और average velocity निकालने के लिए, आपको initial और final velocity का mean निकाल रख, तो आपको simply मिल चाहिए, हाँ, तो ये बात थी, speed और velocity के related, दोस्तों ये हम speed, velocity क्यूँ study करते हैं, तो ये velocity और speed के study के हिसाब से, आप किसी भी distance को भी find out कर सकते हो, चलो, ये है आपका घर, और आपके घर से आप, पैदल चलके, आप कहा पह जाते हो, अपनी स्कूल पह जाते हो, तो ये है आपका school, आप घर से निकलते हो, स्कूल पह जाते हो, और अपना time नोट करते हो, कि आपको घर से, स्कूल जाने में कितना time लगता है, तो time taken for, home to school, तो time is equal to, 15 minute लगा दो, चलो, 15 minute लगता है, और आपकी पेदल चलने की speed, 4 km per hour है, और आपको ये measure करना है, कि home, आपका जो house है, house है, ये school का, distance क्या है, तो आप क्या करोगे, सिदा formula लगाओगे, speed is equal to, traveled, distance, divided by, time, taken time, लेकिन समझो, SI unit, meter per second है ने, तो meter per second में, ये जब speed होती है ने, तो उसको क्या करना पड़ता है, convert करना पड़ता है, तो time 15 minute है, तो T is equal to, 15 minute, मतलब, पंदर गुणिया, 60, 15 multiply वे आपको 60 करना पड़ेगा, तो आपको वो जो answer मिलेगा, वो किस में मिलेगा, second में मिलेगा, और आपकी जो speed है, वो 4 km per hour है, त्यान से देखना, speed is equal to 4 km per hour, तो kilometer को, meter में convert करने के लिए, thousand से multiply करो, और, hover, one hover is equal to, 3600 second, तो आपको इधर, 3600 put करना होगा, ये दोनों value है न, ये कौन सी speed में आएगी, ये meter per second होगी, और ये second होगा, तो ये सारी value उठा के इधर रख दो, तो travel distance क्या हुआ, तो वो हमें find out करना है, time क्या है, तो time है हमारे pass, 15 multiply by 60 second, speed क्या है हमारी, तो 4 multiply by 1000 divided by 3600, तो ये उपर चला जाएगा, तो simple ही आपको मिलेगा, 4 multiply by 1000, 15 multiply by 16, X, ये गया, ये गया, ये गया और ये गया, 66, 36, 2 and 3, 3 and 5, 5 to the 10, 10, और multiply by 100, तो आपको, X मिलेगा, 1000, unit होगा, meter, तो आपके, house से, आपकी जो school है, उनका distance क्या हुआ, 100 in meter, तो आप समझो, कि आपको, आपके घर से, school पहुचने में, 15 minute लगते, मतलब, कि आपके घर से, आपके school का, distance कितना हुआ, 100 meter, तो वो कैसे find हुआ, तो वो, हमने, speed का formula, लगा गया, तो दोस्तो, आज के लेक्चर में, चार बात, study की, uniform motion, non uniform motion, speed, and velocity, तो दोस्तो, next lecture में, speed और velocity के, कुछ example की बात, करेंगे, मिलते हैं, दोस्तो लेक्चर नमबर 3 में,